नमो नमः। लर्निंग आउटकम्स आधारित लर्निंग गैप सामग्री कक्षा आठ के अंतर्गत, संस्कृत के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे उपसर्ग व विशेषण विशेष। उपसर्ग उपसर्ग धातु या शब्द के पूर्व जुड़कर अर्थ परिवर्तन करते हैं। संस्कृत में उपसर्गों की संख्या 22 है, या दूसरे अर्थ में हम यूँ कह सकते हैं, वे शब्दांश जो किसी शब्द की प्रारंभ में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन करते हैं, उपसर्ग कहलाते हैं। यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए हुए हैं प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान से देखिए। गच्छति अर्थ होता है जाता है, उपसर्ग अनु, उपसर्ग धन क्रियापद अनु धन गच्छति मिलकर हुआ अनुगच्छति। अनु में हमने दूसरा हमारा जो अनुगच्छति का अर्थ होता है पीछे जाता है। करोति, करोति का अर्थ होता है करता है। अनु उपसर्ग, अनु जब उपसर्ग प्रारंभ में हमने जोड़ा, करोति में जोड़ा तो अनु करोति अर्थात अनुकरण करता है। भवती होता है, इसमें उद उपसर्ग लगा उद्भवती अर्थात उत्पन्न होता है। जयति जीतता है, उपसर्ग परा, परा उपसर्ग लगा जयते में तो पराजयेत हारता है। प्रिय विद्यार्थियों, आप इसमें देख सकते हैं अनु से अनुवशति, अनुगम धातु लगी गच्छ हो जाता है तो अनुगच्छति, अनु में क्रा धातु लगी उपसर्ग में तो अनुकरोति, अनु उपसर्ग में धाव धातु लगी तो अनुधावती। अब प्रिय विद्यार्थियों, हम आगे पढ़ेंगे विशेषण और विशेष्य। विशेषण क्या होते हैं? वे शब्द जो किसी संज्ञा आदि शब्द की विशेषता बताते हैं, जो किसी संज्ञा आदि शब्द की विशेषता बताते हैं वे विशेषण शब्द कहलाते हैं। तथा जिसकी विशेषता बताते हैं, जिसकी, प्रिय विद्यार्थियों ध्यान दीजिएगा, जिसकी विशेषता बताते हैं वह विशेष कहलाते हैं। जैसे कृष्ण सर्पः शब्द में विशेषण कृष्ण, मतलब विशेषता क्या है कि वह काला है। कौन काला है जिसकी हम विशेषता बता रहे हैं? किसकी विशेषता बता रहे हैं? सर्प की। तो सर्प कैसा है? काला है। तो सर्प का विशेषण क्या हो गया? काला। और विशेष क्या हो गया? सर्प। जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष होता है। प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ पर हम देखेंगे महापुरुष पीताम्बर दक्ष बालकः, विशेषण में जो है महान, पुरुष में महान और विशेष में हम महापुरुष में हम देख रहे हैं तो महापुरुष में विशेषण हो गया महान और विशेष क्या है? पुरुष। किसकी विशेषता है? कौन महान है? तो महापुरुष महान है, तो महापुरुष महान क्या है? विशेषण और विशेष क्या है? पुरुषः। पीताम्बरः, पीतम मतलब पीला, अंबरम मतलब वस्त्र, पीला है वस्त्र मतलब पीताम्बरम। तो वस्त्र की विशेषता कैसे की क्या है कि वह पीला है, तो पीला क्या हो गया? उसका विशेषण हो गया और विशेष क्या हो गया? अंबरम। दक्ष बालका विशेषण, तो बालक कैसा है? दक्ष है, तो दक्ष उसकी विशेषण हो गया और बालक विशेष हो गया। कौन कौन दक्ष है? तो बालक, तो वो विशेष हो गया। अब यहाँ प्रिय विद्यार्थियों हम आते हैं वर्कशीट गतिविधियों एवं अभ्यास कार्य में। पहला प्रश्न, उपसर्गीय क्रियापदम योजित्वा शब्द निर्माणम कुरुत। प्रिय विद्यार्थियों देखिए ये बना हुआ है अनु उपसर्ग लगा करके और क्रिया जो है करोति है, गच्छति है, धावती, हमें क्रियापद बनाना है। तो हम इसमें बनाएंगे अनु उपसर्ग और करोति को मिलाया तो हो गया अनुकरोति। अनु गच्छति में हमने क्रिया जोड़ी तो अनु में हमने गच्छति क्रिया जोड़ी तो क्या हो गया? अनुगच्छति। अनु में हमने धावती क्रिया जोड़ी तो क्या हो गया? अनुधावती। प्रिय विद्यार्थियों दो में अब हम प्रदत्त शब्देभ्यः विशेषणम विशेष्य पृथक कुरुत, यानी नीचे दिए हुए शब्दों में विशेषण और विशेष्य को पृथक करना है, अलग करना है। नीलोत्पलम, तो इसमें विशेषण हो गया नीलम और विशेष हो गया उत्पलम। श्वेत फलकम, विशेषण हो गया श्वेत, फलकम हो गया विशेष। हरित वस्त्रम, तो हरित क्या हो गया? विशेषण और वस्त्रम क्या हो गया? विशेष्य। पीत पटम, पीत क्या हो गया? विशेषण और विशेष क्या हो गया? पटम। इस प्रकार प्रिय विद्यार्थियों हमने उपसर्ग और विशेषण विशेष आधारित चैप्टर था कंप्लीट किया। धन्यवाद।